KGF तीन लेटर्स का छोटा सा नाम, लेकिन फैन बेस इतना तगड़ा जो हॉलीवुड में डीसी मार्वल को भी टक्कर दे सकता है। आजमा के देख लो। फिल्म नहीं इमोशन है सर। कन्नड़ा फिल्म इंडस्ट्री से बाहर निकली और bollywood को बुरी तरह धो डाला। अरे सलार के साथ केजीएफ का नाम नहीं जुड़ा तो लोग फिल्म देखने नहीं गए। तो kgf 3 आएगी, ये बात पक्की हो चुकी है ऑलरेडी। कहानी लिखी जा चुकी है हंड्रेड परसेंट फिनिश। और तो और चैप्टर फोर भी बन सकता है, ये खबरें भी हैं। लेकिन फिल्म बनेगी कब, इसका जवाब ना तो नील साहब के पास है और ना ही रॉकी भाई कुछ बोल रहे हैं। अगले साल सलार पार्ट टू बनेगा, उसके बाद एनटीआर नील वाला डार्क वायलेंस प्रोजेक्ट, तब फाइनली नंबर आएगा kgf chapter 3 को खोलने का। उफ, दो तीन साल कम से कम। बट rocking star yash का कमबैक कब होगा वो चीज पूरी दुनिया जानती है ऑलरेडी। ठीक एक साल बाद अप्रैल 2025 बॉक्स ऑफिस के पापा वापस आएंगे। toxic नाम भूल तो नहीं गए। फिल्म का अनाउंसमेंट बड़ा हड़बड़ी में आया था, लेकिन जब वो फिल्म आएगी अपना खुद का अलग से बॉक्स ऑफिस बना के जाएगी। तो भाई दो न्यूज है मेरे पास जिनको सुनते ही आपके अंदर केजीएफ वाली फीलिंग्स, जो प्यार है उस फिल्म के लिए, वो अचानक से समुंदर बन के बह जाएगा। Number one, surprise surprise surprise, Yash boss का एक नया पोस्ट आया है जिसमें कुछ बड़ा होने वाला है, ऐसी बातें बोली जा रही हैं। लुक तो केजीएफ जैसा ही लग रहा है और डायलॉग भी वो वायलेंस कांट अवॉइड उससे राइम करके लिख दिया है, माने रॉकी भाई नया अवतार ले रहे हैं। लेकिन कंफ्यूज मत होना, ये कोई फिल्म अनाउंसमेंट नहीं है। kgf 3 से related no information, but Rocky भाई स्टाइल में yash किसी एड में नजर आएंगे। देखो जल्दबाजी मत करो, एड है ये तो पक्का है, लेकिन केजीएफ वाला कनेक्शन क्यों डाला है? और तो और yash ने स्पेशली अनाउंस किया है तो कुछ बड़ा ही होगा। और बड़े से याद आया बॉस, toxic इस फिल्म को जितना हल्के में आप ले रहे हो ना, उसके ठीक उल्टा ये केजीएफ से भी बहुत बड़े लेवल का सिनेमा बनने जा रहा है। बजट के लेवल पे बात करोगे तो 200-300 करोड़ कम से कम लगाए जा रहे हैं रॉकी भाई को सीईओ ऑफ इंडियन सिनेमा बना के कमबैक कराने में। बट toxic केजीएफ के कंपैरिजन में सिर्फ पैसों से बड़ी नहीं होगी। इस फिल्म को बनाने का मिशन ही यही है कि पूरा इंडियन सिनेमा हिल जाए। जब केजीएफ बनी थी किसी ने सोचा नहीं था कि पैन इंडिया लेवल पे लोग इसके इस तरीके से फैन बन जाएंगे, इसीलिए कास्ट वगैरह भी साउथ से 99% डोमिनेटेड थी। लेकिन अब toxic का सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि yash खुद अब पैन इंडिया स्टार नहीं पूरा आसमान बन चुके हैं। इसीलिए toxic को एक प्रॉपर पैन इंडिया प्रोजेक्ट बनाने के लिए उनके अगेंस्ट बहुत बड़े-बड़े नाम कास्ट किए जाएंगे, सुन के यकीन नहीं होगा। सबसे पहले करीना कपूर फिल्म में yash के साथ लीड रोल करेंगी। अब समझे केजीएफ से toxic का लेवल कैसे बड़ा बना दिया सिर्फ एक चाल में। अपडेट ये भी है कि करीना yash की सिस्टर का रोल कर सकती हैं, लव इंटरेस्ट नहीं होगा, कंफर्म्ड है, लेकिन ये सिस्टर कम और खतरनाक गैंगस्टर ज्यादा होंगी। आज से पहले करीना को किसी ने ऐसे रोल में नहीं देखा होगा, ये वादा कर रहे हैं लोग। सिर्फ इतना नहीं, toxic मल्टी एक्ट्रेस मूवी होगी और करीना के बाद इस फिल्म में दूसरा नाम जुड़ गया है कियारा आडवाणी का, यहाँ पे आएगा लव एंगल। तीसरे नंबर पे श्रुति हसन, ये फिल्म में हीरोइन नंबर थ्री होने वाली हैं। इनका कैरेक्टर भाभी नंबर टू जैसा हो सकता है, पति पत्नी और वो पागलपन होगा। और अब सुनिए वो चीज जिसके लिए literally Indian cinema not ready है सर। toxic का सब्जेक्ट ऐसा है जिसके सामने animal जैसी फिल्म छोटा बच्चा है। फिल्म जितना बंदूक से लोगों को मारेगी उससे कई ज्यादा ये अटैक करने वाली है लोगों के दिमाग पे।
animal का वो सीन याद है ना, कुछ वैसा पूरे तीन घंटे होगा। कमाल की बात यह है कि animal को तो बनाया था sandeep vanga ने, लड़का है, लड़कों का नाम उठा रहा है, चलता है, इसमें चौंकने वाली बात कहाँ है। लेकिन toxic को एक फीमेल डायरेक्टर गीतू मोहनदास बनाएंगी, ये तो सच में गेम चेंजर हो गया। animal के हेटर्स शॉक, ताली गाली करना क्या है। जरा सोच के देखो, rocking star yash और उनके साथ ये तीन बड़ी बड़ी एक्ट्रेस और animal जैसा ब्रूटल सब्जेक्ट। भाई साहब कुछ लोगों को डॉक्टर की जरूरत पड़ने वाली है। तो भाई कास्टिंग वाला प्रोसेस ऑलमोस्ट खत्म है, जल्दी ही शूटिंग कब शुरू होगी इसका ऑफिशियल अनाउंसमेंट आने वाला है। रॉकी भाई फैंस उत्सव की तैयारी करो। बाकी वो एड वाला किस्सा क्या है वो जल्दी पता चल जाएगा, इस बहाने रॉकी भाई से दोबारा मिलने का मौका भी मिल जाएगा। कमेंट सेक्शन खुला है, kgf 3 के बारे में कुछ बोलना है तो शर्माओ मत, क्या पता नील साहब पब्लिक के सामने झुक जाएं और रॉकी भाई जल्दी लौट आएं। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.